एपिसोड 222। डिस्क्लेमर। दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, ये कहानी पूरी तरह काल्पनिक है। ये सिर्फ दर्शकों के मनोरंजन के लिए बनाई गई है। इसमें दर्शाए गए सभी पात्र, नाम, उत्पाद और घटनाएं पूरी तरह काल्पनिक है। ये कहानी किसी भी तरह से किसी भी व्यक्ति के भावनाओं, प्रथाओं, परंपराओं और विश्वासों के अपमान नहीं करती है। और कहानी में बताए गए सभी चीज़ों का मात्र कहानी के लेखक द्वारा बनाई गई लेख की अपनी एक कल्पना है। तो दोस्तों, मैं आपको आगे बता दूं, अगर आप हमारे वीके नोवस्टरी 2.0 चैनल पर नए हैं तो वीडियो को भर भर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। सालों बीत गए आपको देखे पार्किंग लोट में। अब तक आप लोगों ने सुना कि अनाया अपनी मां के कार का कलेक्शन देखती है, लेकिन ये देखकर अनाया को थोड़ा अजीब लगा और वह कंफ्यूजन से बोली, धनंजय अंकल, अगर यह मॉम की कार है तो यह अब तक यहाँ पर क्यों है? क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है राजेश कपूर इतना लालची इंसान है तो वह इन करोड़ों की कारों को नहीं छोड़ेगा, वह जरूर इस पर अपना हाथ साफ करेगा। ये सुनकर धनंजय ठकराल ठहाका मारकर हंसते हुए बोले, वैसे अनाया बेटा, तुम बात तो सही कर रही हो, लेकिन उसे कपटी इंसान की इतनी औकात नहीं है कि वह इन्हें छुपी पाए। ये सभी चीज़ फिंगरप्रिंट से चलती है और इनमें सिर्फ दो ही लोगों के फिंगरप्रिंट है, एक तुम्हारी मॉम के यानी कि हमारी मैडम के और दूसरे तुम्हारे। तुम दोनों के अलावा इस जगह को कोई भी नहीं छू सकता, ना ही इन कार्स को चला सकता है। इसमें काफ़ी एडवांस मॉडिफिकेशन किया गया है, जिसकी डिज़ाइन खुद गीता मैम ने की थी, इसीलिए वह लालची इंसान इसे नहीं छू सकता और यह बात वह भी जानता है। इसीलिए उसने बाहर यह बात फैला दी है कि उसने ये सारी चीज़ अपनी पहली बीवी की याद में संजो कर रखी है, ताकि बिजनेस की दुनिया में लोग उसे अच्छा इंसान और वफादार इंसान समझ लिया। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। उसने तो एक बार इसे बेचने की भी कोशिश की थी, लेकिन लाख मेहनत के बाद भी वो लोग कार का दरवाज़ा तक नहीं खोल पाए। तो आखिर में उसने हार मान ली। ये सुनकर अनाया मुस्कुराने लगी, लेकिन दिल के किसी कोने में उसे राजेश कपूर से और नफरत हो रही थी। फिर वह धनंजय ठकराल उसके साथ एक लिफ्ट के पास गए। यह एरिया कंपनी के पीछे वाला एरिया था, जहां पर किसी को आने की इजाज़त नहीं थी, इसीलिए आसपास कोई भी नहीं था। वहां पर स्पेशली एक गेट कीपर भी था, जो सालों से ही यहीं पर जॉब कर रहा था। अनाया को हल्के हल्के से याद आता है कि यह तब भी यहाँ पर था जब उसकी माँ उसे यहाँ लेकर आई थी और यह गेट कीपर उसे चॉकलेट दिया करता था और वह उनके साथ काफ़ी खेलती भी थी। उन पुरानी यादों को याद करके उसके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है और वह उस गेट कीपर को देखते हुए मुस्करा कर बोली, कैसे हो काका?
सालों बीत गए आपको देखे हुए। दूसरी ओर वह मिडिल एज आदमी तो काफ़ी बुझे हुए नज़रों से वहां बैठा हुआ था। एक जानी पहचानी आवाज़ सुनकर उसके चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान आ गई और वह अपनी बुरी चमकती हुई आंखों से अनाया को देखते हुए मुस्कुराकर बोला, अनाया बिटिया तुम क्या सच में ये तुम हो? ये कहते हुए उसकी आंखें नम हो गई। उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे प्यासे को सालों बाद पानी के दर्शन हो रहे हो। वह आगे जाकर लड़खड़ाती आवाज में नम आंखों के साथ बोला, बिटिया सच में ये तुम ही हो ना? मुझे कोई वहम तो नहीं हो रहा। फिर खुद ही अपने सिर पर मार कर बोला, नहीं मैं तुम्हारी आवाज़ नहीं भूल सकता। तुम्हारी आवाज़ की वह खनक आज भी मेरी कानों में गूंजती है जब तुम मेरे आसपास खेलती थी और मुझसे चॉकलेट मांगती थी। ये कहते हुए उसका गला भार आया। वही उसकी बातें सुनकर अनाया को दिल में दर्द हुआ कि इन्हें अभी भी उसके बारे में याद है, लेकिन वो उन्हें भूल गई। अनाया समझ गई थी कि भले ही उसके कुछ रिश्ते खराब हैं, लेकिन उसकी माँ की वजह से उसके पास कई ऐसे रिश्ते हैं जो उसके लिए जान देते थे। वह मुस्कुराकर काका के पास गई और अपना हाथ आगे बढ़ाकर थोड़ी नर्म आवाज में बोली, काका आप इस तरह से पीछा नहीं छुड़ा सकते मुझसे। आप चाहे कितने भी इमोशनल क्यों ना हो, मैं आपसे आज भी अपनी चॉकलेट लेकर रहूंगी। इतना बोलकर वह मुस्कुरा देती है। वहीं उनकी बात सुनकर काका मुस्कुराते हुए जेब से एक चॉकलेट निकालकर आगे बढ़ाते हुए बोले, मुझे पता था बिटिया, तुम एक न एक दिन जरूर आऊंगी, इसीलिए मैं हमेशा अपनी जेब में तुम्हारे लिए चॉकलेट रखता था। आज मेरा इंतजार पूरा हुआ। इतना बोलकर वह मुस्कुरा देते हैं। वह जैसे ही उनके हाथ से चॉकलेट लेती है, अनाया गलती से उनकी नस पकड़ लेती है। यह महसूस होते ही उसकी आंखें बड़ी हो गई। वह काका को घूरते हुए बोली, काका आपको तो आराम की ज़रूरत है, तो फिर आप यहाँ क्यों खड़े हैं? ये सुनकर काका मुस्कुरा कर बोले, बिटिया आपका इंतजार कर रहा था, इस आस में कि अगर मैं यहाँ नहीं रहा और आप आ गई तो आपको अकेला लगेगा। ये सुनकर अनाया को दिल के किसी कोने में गर्माहट मिली कि एक इंसान जिसे वह कब का भूल चुकी थी, उसके जहन में भी उसका जिक्र नहीं था। वह इतने दर्द में उसका इंतजार कर रहा था। वह मुस्कुरा कर बोली, आप चिंता मत कीजिए, मैं अक्सर अब यहाँ आऊँगी और अब इसी पार्किंग में आऊँगी, तो अब जाए और आराम कीजिए। लेकिन वह जिद्दी बनते हुए बोले, नहीं बिटिया मैं यही रहूँगा। उनकी जिद देख अनाया पीछे मुड़कर धनंजय ठकराल की ओर देखकर बोली, धनंजय अंकल आप काका की ज़रूरत की चीज़ यही मंगवा दीजिए और उस कोने में काका की रहने के लिए एक छोटा सा शेल्टर बनवा दीजिए ताकि वह यहाँ पर आराम कर सके, और हाँ उसमें हर तरह की सुविधा होनी चाहिए। फिर अपने पास से दो लाख रुपए निकाल कर काका को देते हुए बोली, अब आज से हर रोज अपने पास फ्रूट रखेंगे जब भी मैं आऊँगी मैं आपसे ही फ्रूट खाऊंगी, और मेरे लिए ही नहीं, आप उनमें से खुद भी खाएंगे। अगर ऐसा नहीं किया तो मैं आपसे बात नहीं करूंगी। इतना बोलकर वह वह पैसे काका के हाथ में रख देती है और वहां से आगे बढ़ जाती है। उसकी बात सुनकर काका के चेहरे पर मुस्कान आ गई। उसे गीता मैडम की बात याद आ गई, क्योंकि सालों पहले गीता मैडम ने भी कुछ ऐसा ही किया था। दरअसल उस वक्त काका की नज़रें थोड़ी कमज़ोर थी और डॉक्टर ने उन्हें हरी सब्जियां और जूस पीने को कहा था, लेकिन काका के पास इतने पैसे नहीं हुआ करते थे। तो गीता मैडम ने एक बड़े सी अमाउंट काका को देकर कहा कि आप हर रोज़ यहाँ पर जूस और फल लाकर रखेंगे मेरे लिए, और अगर मैं नहीं आती तो आप उन्हें खुद ही खा जाएंगे। ये याद करते ही उनकी आंखें नम हो गई और वह धीमे से बोली, बिल्कुल गीता मैडम की परछाई है। मैडम आपकी परछाई बिल्कुल आप ही की तरह दयालु है। इतना बोलकर वह आसमान में देखते हैं, जैसे वह गीता कपूर को अपनी बेटी के लिए आश्वासन दे रहा हो कि वो बहुत अच्छी है, बिल्कुल वैसी जैसा आप उसे बनाना चाहती थी वैसी। क्या अनाया को उसकी मॉम की जगह पर कुछ नया मिलेगा, और क्या आगे चलकर सब कुछ ऐसे ही चलेगा कि जानवी की नफरत उसे ले डूबेगी? एपिसोड 223। राजेश कपूर ने मारा रवीना कपूर को तमाचा। कपूर मेंशन में दूसरी और कपूर मेंशन की हालत कुछ ज़्यादा ही खराब थी। जानवी कपूर और रवीना कपूर गुस्से से पागल हुई जा रही थी। जानवी कपूर ने तो अपने गुस्से को कम करने के लिए कपूर मेंशन की कई सारी चीज़ भी तोड़फोड़ कर दी थी, लेकिन रवीना कपूर तो गुस्से से वही सोफे पर बैठी हुई थी। वह दोनों इतनी गुस्से में थी कि अगर आज अनाया घर आती तो वह जरूर उन्हें पीट देती या फिर उनका मर्डर ही कर देती। उन दोनों को इस बात से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ रहा था कि वह लोग जो हरकतें कर रहे हैं, उन हरकतों की वजह से लोग उन्हें पागल समझ रहे हैं। वहां खड़े सभी नौकर गॉसिप करने लगे। जो भी नौकर वहां से गुजर रहे थे वह उन दोनों माँ बेटी को मेंटल समझ रहे थे, क्योंकि वह दोनों बिल्कुल किसी पागल की तरह हरकतें कर रहे थे। सब कुछ मिलने के बाद खोने का जो एहसास उन दोनों के दिल में बैठा था वह उन दोनों के लिए बहुत ज़्यादा भयानक था, क्योंकि जब से उन दोनों ने गीता कपूर से सब कुछ छीना था तब से उन दोनों को इतनी बेइज्जती कभी महसूस नहीं करनी पड़ी थी। वह लोग हमेशा ही कपूर मेंशन पर राज करते थे और कपूर इंडस्ट्री को अपनी मिल्कत बताते थे, लेकिन आज उनकी जो बेइज्जती हुई थी उनको आईना दिखा दिया था कि उनकी औकात कितनी है, और यही चीज़ उनको अनाया के लिए और नफरत करने को मजबूर कर रही थी। अभी वह लोग आगे कुछ कहते उससे पहले ही वहां पर कदमों की आवाज़ सुनाई दी। वह दोनों उस ओर देखते हैं तो वहां पर राजेश कपूर खड़ा था, जिसका चेहरा आज पहली बार गुस्से से काला पड़ा हुआ था। वह जैसे ही अंदर आता है, रवीना कपूर किसी पागल औरत की तरह उस पर चिल्लाते हुए बोले, तुम आ गए मुंह उठाकर।
मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी, आज तुमने मेरी इतनी बेइज्जती होने दी, मैं इसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगी। वह किसी आवारा कुत्ते की तरह भौंके जा रही थी। वहीं उसने इस बात पर ध्यान ही नहीं दिया कि राजेश कपूर पहले से ही गुस्से से आग बबूला हो रहा था, क्योंकि उसकी बेइज्जती भी हुई थी और धनंजय ठकराल ने उसे साफ साफ वार्निंग दी थी। ऊपर से रवीना कपूर का ये बिहेवियर उसे और गुस्सा दिला रहा था, क्योंकि आज तक रवीना ने चापलूसी भरा बिहेवियर ही दिखाया था। वह राजेश कपूर के सामने हमेशा खुद को बेचारा और सबसे ज़्यादा मासूम दिखाती थी। उसने अपनी ये लोमड़ी जैसी साइड कभी उसे दिखाई ही नहीं थी। ऊपर से आज तो वह सच में किसी पागल कुत्ते की तरह भौंक रही थी, जिसे देखकर राजेश कपूर का पारा हाई हो गया। वही रवीना कपूर राजेश कपूर के एक्सप्रेशन को इग्नोर करते हुए अभी भी उसके कोलार को पकड़कर उसे हिला रही थी और सवाल पूछे जा रही थी, जैसे गलत सिर्फ उसके साथ ही हुआ हो और वही सबसे ज़्यादा बेचारी हो। राजेश कपूर को भी बर्दाश्त नहीं हुआ तो वह अपनी हाथों से रवीना कपूर को झटका देकर खुद से दूर करता है और गुस्से में एक तमाचा उसके गाल पर मार देता है। ये तमाचे की गूंज इतनी ज़्यादा थी कि आसपास काम कर रहे नौकर भी डर के दो कदम पीछे हट गए। वही जाह्नवी कपूर जो गुस्से से पागल होकर बैठी थी, वह भी थोड़ी सी डर गई और रवीना कपूर जो नीचे गिरी हुई थी, वो तो किसी सदमे में चली गई, क्योंकि पहली बार राजेश कपूर ने उसके ऊपर हाथ उठाया था। वह आज तक जो भी करती आई थी, राजेश कपूर बस उससे ज़्यादा से ज़्यादा नाराज होता था, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। यहाँ तक कि उसने गीता कपूर के साथ इतना सब कुछ किया, फिर भी राजेश कपूर बस उसे समझाना था और हल्का सा डांट कर छोड़ देता था, उसे ज़्यादा कुछ नहीं। लेकिन आज तो उसे इतना ज़्यादा जोर का तमाचा पड़ा था कि उसका जबड़ा तक हिल गया था और वह साफ साफ अपने मुंह में दर्द महसूस कर रही थी। वह अपनी नज़रों में अविश्वास भरे अपने सूजे हुए गाल पर हाथ रखकर नम आंखों से राजेश कपूर को देखती हैं, जिसे राजेश कपूर ने उसके साथ क्या ही कर दिया हो। तभी उसे लगा जब राजेश कपूर उसे सहानुभूति देगा, उसे उलट राजेश कपूर उसे उंगली दिखाते हुए दांत पीस कर बोला, अपनी औकात मत भूलो, मैं तुम्हें बर्दाश्त कर रहा हूँ। इसका मतलब यह नहीं है कि तुम जो चाहे वह कर सकती हो, और वह जो कुछ भी हुआ उस पर कहीं ना कहीं गलती तुम्हारी भी थी। तुम ही ओवर कॉन्फिडेंस होकर मेरे साथ आई थी। मैंने नहीं कहा था कि तुम चलो। यह आइडिया भी तुम दोनों माँ बेटी का ही था कि हम अनाया से उसकी कंपनी छीन लेंगे, लेकिन तुम दोनों को ही लालच जग रही थी, तो अब भुगतो। तुम दोनों की वजह से मेरे लिए भी मुसीबत खड़ी हो गई। इतने सालों से जो मैंने एक अच्छा बाप होने की प्रतिष्ठा कमाई थी, वह मिट्टी में मिल गई और अब वह धनंजय ठकराल मेरे सिर पर नाच रहा है। एक और गलती और वह हमारे हाथ से कंपनी छीन लेगा। अगर मैं कंपनी का सीईओ नहीं रहा तो तुम लोगों की ऐशो आराम की जिंदगी और हाई सोसाइटी में ये दिखावा करने की चीज़ें तुम कहाँ से लाओगे? ये कभी सोचा है? ये सुनकर वह दोनों के ही चेहरे काले पड़ गए। अब तो उन दोनों के चेहरे पर भी डर छा गया था, कहीं उनके हाथों से सब कुछ चला ना जाए। जाह्नवी कपूर बौखलाए आवाज में बोली, ऐसा नहीं हो सकता, मेरे हाथ से कुछ नहीं जा सकता। वह किसी पागल औरत की तरह बिहेव कर रही थी। वह ना मैं सिर हिलाते हुए बोली, मैं इस मुसीबत की जड़ को ही मिटा दूंगी। फिर मैं भी देखती हूँ कौन मेरे पास से मेरा हक छीनता है। ये सब कुछ मेरा था और मेरा ही रहेगा, कोई मुझे कुछ नहीं छीन सकता। इतना बोलकर वह अपने नाखून चबाने लगी। वही उसकी हरकत से राजेश कपूर और रवीना कपूर की आंखें भी बड़ी हो गई, क्योंकि जाह्नवी कपूर इस वक्त किसी सनकी की तरह नजर आ रही थी, जिसे देखकर कोई भी डर जाए। वह दोनों तुरंत उसे शांत करवाते हैं। क्या जाह्नवी अपने पागलपन ने अनाया को रास्ते से हटा देगी? और क्या इस बार भी अनाया की जिंदगी खत्म हो जाएगी? तो दोस्तों, आखिर कहानी में आगे क्या होगा यह जानने के लिए इस स्टोरी को सुनते रहिए सिर्फ और सिर्फ वी के नॉवल स्टोरी 2.0 चैनल पर। और अगर कहानी आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। आपके एक कमेंट और लाइक से हमें स्टोरी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट मिलता है। धन्यवाद।